की डूंधा भी भी बिहार luck कि एक तष्यक्ष्स का आदा हिसरे तब कि लिए प्रीटे है कि एदरें ध्राखे वाली आदा जांथ याom परदे के पीछे से खेल कर रहे थे परदे के बाहर आकर अब ये लोग खेल खेल रहे है बिहार की जनता सब देख रही है आखिरकार भारतिय जनता पार्टी के निताओं की मनसा क्या है ये जगजाहिर हो गया है और बिहार की जनता इसे बखूबी देख रही है सौली सीटर ने क्यों इस बात को कहा कि हमें भी कुछ कहना है जाती अधारित गनना को लेकर लगतार बिहार में जो है वो सियासत हो रहा है ऐसे में विजय चौधरी ने किस तरीके से जो नितीश कुमार के बहुत खास मंतरी है क्या कुछ कह रहे हैं इस पूरे बयान को सुनिए बिहार द्वारा यह जा रहे जाती अधारित गनना के मामले पर अब केंदर सरकार और भाजबा दोनों पूरी तरह बेनकाव हो चुक्त हैं सबको मालूम है कि इस मामले को पहले लोग हित याचिकाओं के माध्यम से पटना उच्चने आले से उच्चतने आले तक धसीटने की और पेच पसाने की कोशिश की देई लेकिन बिहार सरकार की मुस्तेदी के कारण जब लोग हित याचिकाओं के माध्यम से वो इसे रोकने में सफल नहीं हो पाड़े तो सबसे आश्यार जनक और दुख की बात है कि कल गेंदर सरकार स्वेंग उच्चतन नयाले में इस मामले में कूद पड़ी है उनके सुलिसिटर जेनरल ने कल अचानक से उपस्थित होकर इतने दिन से मामला चल रहा है कहीं उनके कान के जू नहीं रहे रहे लेकिन कल अचानक से भारत सरकार के स्वालिसिटर जेनरल ने उच्छतम म्याले में उपस्तित होकर कहा कि हमारी भीज में सुनी जाए और भीघार वास्यों को आस्चार यहीं नेधे हैं हस्यास्पत में लगएगा कि स्वालिसिटर जेनरल ने नियाले को कहा कि नहमें इस मामले के पक्ष ने विक नहुं कारना है न विक हगाना हमको कुछ बात कहने है अब सिर्फ इस बात का मतलव कोई समझ सकता है कि जब ना पक्ष में करना है न भी पक्ष में करना है तो परिशान क्यों है। सिधी बात है। और मामले की सुनवाई चल रही है, अन्तिम चरण में सुनवाई है। जितने याचिका करता है। सब लोग सिर्फ नियाले से एक सुत्री मांग कर रहे हैं कि इसको रोक दिया जाए। उनका मालफाइड इंटेंशन तो इसी से जड़कता है। कि और कुछ नी सुने, सुनिये का बात में अभी इसको रोक दिया। और जब उचितन नियाले ने ये कहा है, लगतार कहा है, सुनवाई के दोड़ान, कि भाई हम पूरा मामला सुनने को तयार है। बात समझे हम बीच में ही इस प्रक्रिया को नहीं रोक सकते हैं, पस्ट का है। तब ये सारी साजिशें, जब केदर सरकार और भाजपा ने देखा कि बिफल होड़ा है। तो अंतिम अस्त्र के रूप में करकेदर सरकार स्वेंग इस मामले में उच्छतम म्याले में कूद परी है। सोच के देखी, कि आज तक उनको इस मुद्दे से कोई मतलब नहीं था। लेकिन जब बातें अब सार्वजनिक हो रही हैं, तो अब उनको उनकी परेशाणी बर रही है। और जैसा कि हमने कहा है, कि या स्याजपत तो यह है कि केदर सरकार उचतम न्याले को कर रहे हैं, कि हमको न पक्ष में करना है न बिपक्ष में करना है। अब सोच लिजिए कि एतने धूम धड़ाके वाली मोदे जी की सरकार केतनी निरी और और उसहाय और निरुने की स्थती में हैं। कि न पक्ष में हैं न पक्ष में हैं। समझ में नहीं आ रहा है। जो क्या है। कितनों आये सरकार के। मतलब नियालय क्यों गए। अब एक सप्ता का समय मिला है। तो हम तो सर्फ बिहार के जनता को दिखाना चाह रहे हैं। कि ये लोग किस तरिके से धीरे धीरे पेनकाब हो रहे हैं। और उनकी असली मंसा और कुछ नहीं है कि बिहार सरकार और लिदीश कुमार ने जो एक ये क्रांतिकारी युगांतिकारी नुर्णे लेके जाती है। धारित गन्ना कराने का काम शुरू किया है। उसको येन केन प्रकारे रोक दिया जाए। क्योंकि ये दवाव में आने वाले हैं। ये अगर हो जाता है तो अलग-अलग राज्यों में भी इसकी मान उठेगी। फिर ये अभी जन गन्ना कराने वाले हैं। उसमें भी पूरे देश से ये मान उठेगी। कि भाई जातिया धारित जन गन्ना कराने तो ये परिशान है। इसलिए अब इनकी कलई खुल रही है। लेकिन हम लोग आभारी हैं उठेटम नयायले के और हमें पुरा भढ़ोसा है। कि जिस तरीके से अभी तक इनकी साजिसे सफल नहीं हुई है। भविश में भी इनकी कोई साजिस सफल नहीं होगी। और उच्छतम नियाजय के भी इजाजत से जाती आधारत गरना के काम बिहार सरकार पुड़ा कड़ेगी जो देश में एक मिसाल काइन कड़ेगा और फिर से जिस तरह के से कई मामलों में निदीश कुमार के नित्रित में बिहार सरकार में पूरे देश को रोश्नी दिखाई ह यह मामला उसी तरीके से एक राक्त्री अस्तर पर नजीर बने वाला है इस तरीके से देखिए दो उसका दो पाट होता है एक उसका विसलेशन होता है तो डेटा कलेक्शन का काम लगबग पूरा हो गया है और ज्यादा कठी कारी विसलेशन का है वो भी चल्लाय जो सिक्र पूरा हो जाएगा